हमारे इलोन भैया अभी सोच रहे होंगे, ओ भाई मारो मुझे मारो, जिंदा मत छोड़ो मुझे भाई, मारो मुझे, क्योंकि यहाँ पे Twitter का अल्टरनेटिव आ चुका है threads. और भाई ये रियली में लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है और लोग यहाँ तक ये भी कह रहे हैं कि Twitter का ये अल्टरनेटिव होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे आपको एडवांटेज मिल जाते हैं threads के ऊपर, जबकि Twitter आज के टाइम में बिल्कुल ही बर्बाद हो चुका है जब से इलोन ने इसे टेक ओवर किया है। और यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें खुद से पर्सनली एक्सपीरियंस की है Twitter के ऊपर, जो कि आपको यहाँ पे थ्रेड पे देखने को नहीं मिलती, और एक सबसे बड़ा एडवांटेज होगा उन यूजर्स के लिए जो कि काफ़ी लंबे टाइम से Twitter पे थे और भाई instagram भी यूज कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पे आपको instagram और threads दोनों एक दूसरे के साथ लिंक मिलते हैं और ये सबसे बड़ा एडवांटेज हो जाएगा यूजर्स को थ्रेड के ऊपर स्विच करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे पर्सनली क्या क्या चीज़ें नोटिस करी है और क्या क्या चीज़ें दोनों में डिफरेंट देखने को मिलता है वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। और शायद आप इस वीडियो को वॉच करने के बाद अगर आप Twitter यूज करते हो ना तो थ्रेड पे भी आप स्विच करोगे। ऐसा नहीं है कि भाई आप इसे डिलीट कर दोगे, रखोगे दोनों को, लेकिन यहाँ पे आपको ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा और आप इसके ऊपर हो तो भाई फॉलो करना ना भूलें। मेटावर्स अक्सर लोगों के बिजनेस आइडिया को कॉपी करता हुआ आया है और कॉपी इतने अच्छे तरीके से किया है कि भाई जो ओरिजिनल चीज़ें हैं वो पीछे चली जाती है। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम अपने instagram की। instagram पहले स्टार्टिंग पे सिर्फ और सिर्फ फोटो शेयरिंग के लिए प्लेटफॉर्म था, जहाँ पे मीम्स वगैरह और बाकी तरह चीज़ें देखने को मिलते थे। बट जैसे ही स्नैपचैट ने भाई यहाँ पे स्टोरी लेके आया, भाई इंस्टा ने कॉपी किया और इंस्टा इतने अच्छे तरीके से कॉपी किया कि आज के टाइम में इसका स्टोरी ही ज़्यादा पॉपुलर है और स्नैपचैट थोड़ा पीछे हो चुका है। उसके बाद टिकटॉक आया जो कि छोटे-छोटे वीडियोज बनाने के लिए प्रोवाइड किया, कई सारे टूल्स वगैरह, तो और वो इंडिया में बैन हो गया और instagram उसे रील्स के नाम से भाई पॉपुलर कर दिया। और आज के टाइम में भाई instagram पे सिर्फ और सिर्फ रील्स और स्टोरी ही नज़र आती है और फोटो शेयरिंग तो भाई ना के बराबर यहाँ पे हो चुकी है और ये काफ़ी ज़्यादा आज के टाइम पे पॉपुलर भी है। और ये भाई हमारा फेसबुक से लिंक रहता है और फेसबुक भी आज के टाइम पे सिर्फ और सिर्फ ऐड वगैरह वीडियोज वगैरह ही प्रोवाइड करता है, तो वहाँ पे भी यूजर्स बेस बहुत कम हो चुका है जितना कि हमें instagram पे है जो देखने को मिलता है। और सेम यहाँ पे कुछ गलतियाँ हमारे Twitter ने की है जिसकी वजह से हमारा जो थ्रेड है वो इस बार बाजी मार के लेके जाएगा, क्योंकि जब से इलोन ने टेक ओवर किया है Twitter को, यहाँ पे अजीबो गरीबो चीज़ें है जो देखने को मिल रही है। सबसे पहले ब्लू टिक, जो कि भाई सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे पॉपुलर क्रिएटर जो कि भाई ऑथराइज्ड है उन्हें देखने को मिलता था, उसे चार्जेबल कर दिया गया, जिसकी वजह से कोई भी उसे बाई कर सकता है और ब्लू टिक लगा सकता है, जिससे ओरिजिनल कौन है डुप्लीकेट कौन है ये भाई अंतर खत्म के बराबर हो जाता है। अनदर यहाँ पे जो टू स्टेप वेरिफिकेशन की privacy थी उसे सिर्फ और सिर्फ भाई ब्लू टिक वाले यूजर्स के लिए रख दिया गया है, बाकी नॉर्मल यूजर्स के लिए नहीं रखा गया।
और साथ ही साथ यहाँ पे इतना ज़्यादा ऐड आना चालू हो चुका है कि सम टाइम आपको सिर्फ और सिर्फ Twitter पे ऐड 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 देखने को मिलेगा। चार दिन पहले की बात है कि मैं जब अपना Twitter अकाउंट ओपन किया तो मुझे बिलीव नहीं हुआ कि ये मेरा Twitter अकाउंट है। मैंने अपने Twitter अकाउंट को क्रॉस चेक किया कि हैक तो नहीं ना हो गया, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऐसे पोस्ट और चीज़ें देखने को मिल रही थी जो कि भाई मैंने कभी देखा ही नहीं, मेरे काम की चीज़ें कुछ यहाँ पर नज़र आ ही नहीं रही थी। तो भाई मुझे ये चीज़ बहुत बुरा लगा और तब जाके मैंने कई सारे पेज को और भाई अकाउंट्स को अनफॉलो किया ताकि मुझे मेरे काम की चीज़ें जो यहाँ पे दिखा दिखाई देने लगे। तब जाके भाई यहाँ पे धीरे धीरे चीज़ें हैं जो थोड़ी बहुत सुधरी है और ये चीज़ मुझे बिल्कुल ही जो बेकार लगा। और जहाँ पे भी आपको ज़्यादा कमेंट वगैरह देखने को मिलते हैं ना, वहाँ पे आपको कई सारे एड्स भी है जो देखने को मिल जाते हैं जो कि भाई रियली में आपको पसंद नहीं आएंगे। और जब से भाई ये चीज़ें होनी शुरू हुई है Twitter पे, लोग एलोन से काफ़ी ज़्यादा दुखी हैं, नाराज़ हैं, क्योंकि यहाँ पे हर दिन कुछ ना कुछ ख़राब होता हुआ नज़र आता है। और ऐसे में जब लोग नाराज़ हैं Twitter के अकाउंट के वजह से, Twitter के बिहेवियर की वजह से, वैसे में यहाँ पे भाई मेटावर्स लेके आता है थ्रेड। और भाई ये आपका instagram से लिंक होता है, सबसे बड़ा एडवांटेज आपको ये देखने को मिलता है। और अगर आप instagram काफ़ी टाइम से यूज कर रहे हो, उसके अच्छे खासे आपको बेस देखने को मिलते हैं, फॉलोअर्स देखने को मिलते हैं, तो जैसे ही आप यहाँ पे ज्वाइन करोगे उन सभी के पास एक नोटिफिकेशन चला जाता है कि भाई आपने इसे भी ज्वाइन कर लिया है। तो अगर आपके भाई जेन्युइन फॉलोअर्स हैं वो आपको ऑटोमेटिक यहाँ पे भी जो फॉलो कर लेंगे। इसके वजह से आपका जो यूजर बेस है ना, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट पे स्विच हो जाएगा काफ़ी ईजी तरीके से। और भाई Twitter तो बिल्कुल ही सिंगल है, जहाँ पे यूजर अकाउंट इधर से उधर स्विच नहीं होता और वो अकेला है। जबकि यहाँ पे आपको देखने को मिलता है फेसबुक, व्हाट्सएप, instagram और अब यहाँ पे नया आ चुका है थ्रेड, जो कि भाई बिल्कुल ही क्लियर, क्लीन और विदाउट ऐड का है। और साथ साथ यहाँ पे आपको ब्लू टिक का कोई भी चार्ज वगैरह भी देखने को नहीं मिलता है और पूरा का पूरा ये कार्बन कॉपी टाइप आपको देखने को मिलता है किसका, तो Twitter का। और काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है और काफ़ी अच्छे तरीके से काम भी करता है। और यहाँ पे यूज करने में आपको कोई ज़्यादा दिक्कत वगैरह भी जो नहीं आने वाले, क्योंकि यहाँ पे भाई इस तरीके से आप पोस्ट को शेयर कर सकते हो और बाकी आप इसे जो Twitter पे भी डाल सकते हो। और साथ ही साथ जैसे कि आपको Twitter पे रीट्वीट का ऑप्शन मिलता है, सेम चीज़ आपको यहाँ पे भी देखने को मिलती है, जो कि ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और इसका जो प्रोफाइल आप जब फर्स्ट टाइम बनाओगे ना, सारी चीज़ें आप अपने instagram से इंपोर्ट कर सकते हो। तो ये चीज़ भी यहाँ पे आपको एक अच्छा खासा एडवांटेज देखने को यहाँ पे मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पे सेपरेट कर दिया गया आपके सारे नोटिफिकेशन वगैरह, जहाँ पे ऑल का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, रिप्लाई का देखने को मिलेगा, किसी ने आपको मेंशन किया है वो आपको देखने को मिल जाएगा और बाकी अदर चीज़ें भी यहाँ पे दिखाई देगी। और अगर आप यहाँ पे कोई भी पोस्ट क्रिएट करते हो तो वन टाइम में टेन फोटो यहाँ पे अपलोड कर सकते हो, जबकि आपको Twitter पे ये चीज़ें देखने को नहीं मिलती। और कोई भी चीज़ यहाँ पे डालते हो तो ये करीब करीब फाइव हंड्रेड तक चला जाता है, जबकि Twitter पे आपको ओनली ऑन टू फिफ्टी तक ही देखने को मिलता है। तो यहाँ पे लिमिटेशन काफ़ी हद तक इंप्रूव्ड है Twitter के कंपैरिजन में। और प्लस में यहाँ पे आप फाइव मिनट तक का वीडियो अपलोड कर पाओगे, जबकि Twitter पे ओनली ऑन ट्वेंटी सेकेंड का ही देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे मुझे थोड़ी बहुत एडवांटेज लगी है, जो कि आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट प्रोवाइड करेगा और ये काफ़ी हद तक स्मूथ एंड सिमिलर आपके Twitter जैसा दिखाई देता है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी अच्छा लगा और ये काफ़ी एडवांटेज होगा उनके लिए जो कि भाई Twitter के बिहेवियर की वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं।
अनदर यहाँ पे आपको कुछ एडवांटेज देखने को मिलता है हमारे Twitter के ऊपर भी, जैसे कि आपको यहाँ पे स्पेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि मुझे लगता है आने वाले टाइम में थ्रेड पे भी देखने को मिल जाएगा। प्लस में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है जो कि हमारा है ट्रेंडिंग ऑप्शन, जो कि हमें अभी तक थ्रेड पे देखने को नहीं मिलता। तो ये ट्रेंडिंग वाला चीज़ शायद आगे चल के हमें देखने को मिले और हैशटैग अभी तक यहाँ पे आपको दिखाई देता है जो कि थ्रेड पे नहीं गया। और सबसे बड़ा एडवांटेज अभी Twitter का ये है कि सारी कंपनियाँ बड़ी बड़ी यहीं पे है और जब भी कोई इशू जाता है कस्टमर को, यूजर को, वो Twitter पे आकर ट्वीट करता है और बाकी अदर लोग सपोर्ट करते हैं तो उन्हें हेल्प मिल जाता है। ये सबसे बड़ा एडवांटेज अभी अभी हमारा है जो Twitter का देखने को मिलता है। बट आने वाले टाइम में जिस तरीके से यहाँ पे हमारा थ्रेड ग्रो कर रहा है, इस पे भी ये सारी चीज़ें चालू हो जाएगी। और भाई इलोन भैया की तो भाई बहुत बड़ी बैंड बजने वाली है, क्योंकि ये मुझे रियल में अल्टरनेटिव लगा है और काफ़ी पसंद भी आ रहा है। और यहाँ पे सभी चीज़ें काफ़ी हद तक आपको क्लीन देखने को मिलती है, जो कि आपको Twitter से इस पर स्विच करने पे काफ़ी ज़्यादा मजबूर करेगी, क्योंकि ये बहुत फास्टली जो ग्रो कर रहा है और बहुत सारे लोग इसे बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं Twitter के कंपेरिजन में, क्योंकि यहाँ पे भाई रियल में मज़ा आता है यूज करते टाइम। और अगर आपने अभी तक इसका अकाउंट नहीं बनाया तो जल्दी से अकाउंट बनाओ, फॉलो करो मुझे, क्योंकि भाई ये जस्ट नया स्टार्टअप प्लेटफॉर्म है। तो भाई यहाँ पे आपको काफ़ी कुछ चीज़ें देखने को मिलेगी और यहाँ पे हम बातें वगैरह भी करेंगे, हंसी मजाक भी चलता रहेगा। तो अगर आप एक Twitter यूजर्स हो, instagram यूजर्स हो, तो क्या कर रहे हो यार, इसे भी ज्वाइन करो। और जिस तरीके से आप सिर्फ और सिर्फ instagram पे रील्स और भाई स्टोरी वगैरह डाल सकते थे ना, और कुछ बातें करनी हो तो यहाँ पे उतना मज़ा नहीं आता है, पहली वाली बातें नहीं रही, तो वो चीज़ें हम है जो यहाँ पे कर पाएंगे आसानी से और फुल बेनिफिट भी आपको यहाँ पे जो देखने को मिलने वाला है। तो भाई आपसे रिक्वेस्ट रहेगा, अकाउंट्स यूज करते हो, सोशल मीडिया पे टाइम देते हो, तो आप मुझे फॉलो कर लेना। और हाँ, एक और चीज़ मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा privacy से रिलेटेड। अगर हम privacy की बात करें तो आपको पता है कि फेसबुक के अक्सर कांड सामने आते रहते हैं, तो भाई यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत दिक्कत देखने को मिल सकता है जो कि थ्रेड पे देखने को मिलेगा। बट आज के टाइम में Twitter में जिस तरीके से चीज़ें जो बेकार होती जा रही है ना, तो Twitter भी अब भाई पीछे नहीं है इन मामलों में, ये भी सेम उसी लेवल पे है। तो मैं ये नहीं कह सकता कि भाई दोनों सेफ है या दोनों अनसेफ है, दोनों बिल्कुल ही सिमिलर है privacy के मामले में। तो एक जगह अगर आपको इशू है तो दूसरी जगह भी इशू आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि आज के टाइम पे Twitter पे बहुत सारे भाई इन्फॉर्मेशन सेल किए जा रहे हैं ताकि आपको एड्स वगैरह प्रोवाइड किए जा सके। बट अभी तक यहाँ पे आपको थ्रेड पे देखने को ये चीज़ें नहीं देखने को मिलती, ये बिल्कुल ही क्लीन है। बट यहाँ पे एक और चीज़ आपको देखने को मिलती है, जानना जरूरी है, वो ये कि जब भी आप यहाँ पे instagram से इस पर स्विच करते हो थ्रेड के ऊपर, तो आपकी सारी चीज़ें लिंक हो जाती है, यहाँ तक कि आपका अकाउंट भी लिंक हो जाता है और तब आप किसी एक अकाउंट को यहाँ पे डिलीट नहीं कर सकते, क्योंकि इसके privacy में साफ साफ लिखा गया है कि अगर आप किसी एक चीज़ को डिलीट करना चाहते हो वो नहीं होगा, आपको दोनों अकाउंट डिलीट करना पड़ेगा। तो या तो आप दोनों अकाउंट बना चुके हो तो एक को डीएक्टिवेट करके रख सकते हो और दूसरे को यूज कर सकते हो, या फिर दोनों को डिलीट करना पड़ेगा तब जाके आपका परमानेंट अकाउंट है जो यहाँ पे डिलीट होगा।
तो ये मुझे कोई बिग इशू नहीं लगा। ठीक है, आप डीएक्टिवेट कर पाओगे, अच्छी बात है, लेकिन डिलीट के लिए आपको दोनों डिलीट करना पड़ेगा। जबकि हमारा जो Twitter है वो एक सेपरेट अकाउंट रहता है, इसमें ऐसी चीज़ें आपको जो देखने को नहीं मिलती। तो यही सारी चीज़ें आपको यहाँ पे नज़र आती है और डिफरेंट देखने को मिलता है। और आपका क्या है ओपिनियन इसके बारे में, क्या ये Twitter को रिप्लेस कर पाएगा, बीट कर पाएगा या नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और हाँ, इंटरेस्टिंग टाइम पास के लिए ज्वाइन कर लेना। Okay, thanks for watching, bye.